Good morning my dear student. आज हम लोग टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं what is buffer stock. Buffer stock का मतलब होता है कि बहुत अधिक मात्रा में जो अनाज को केंद्रित कर लिया जाता है या भंडार कर लिया जाता है, उसी को बफर स्टॉक कहते हैं। देखिए, बफर स्टॉक किस पर डिपेंड होता है? एफसीआई पर, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। जो बफर स्टॉक है वह भारतीय खाद्य निगम पर निर्भर करता है और इसके माध्यम से सरकार द्वारा गेहूँ और चावल का भंडार किया जाता है। और भारतीय खाद्य निगम में, जैसे एफसीआई जिसको कहते हैं, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया में उत्पादन वाले राज्यों में किसानों से गेहूँ और चावल खरीदते हैं और किसानों को उसकी फसल के लिए पहले से घोषित की जाती है। इस मूल्य को हम लोग मिनिमम सपोर्ट प्राइस कहते हैं। Minimum support price, minimum support price जो अभी कंडीशन चल रहा है किसानों का, किसानों ने आंदोलन किया जिसके लिए आपका हरियाणा साइड में, राजस्थान साइड में अभी भी उस मुद्दे को सॉल्व करने के लिए सरकार उनके साथ बैठक कर रही है, उसे हम लोग मिनिमम सपोर्ट प्राइस कहते हैं। अब आता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस का क्या कारण है। यह मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है वह सरकार फसलों के उत्पादन को प्रोत्साहन देने के लिए बुआई के मौसम से पहले सरकार न्यूनतम समर्पित या सीमित सपोर्ट में मदद करने वाली, ठीक है, दाम को निश्चित कर देती है, घोषित कर देती है और खरीदे हुए अनाज खाद्य भंडार में रखे जाते हैं। नेक्स्ट आइए, अब देखिए यहाँ पे यह बताया जा रहा है कि बफर स्टॉक से बनती है। ऐसी कभी-कभी ऐसा होता है कि समाज में जो गरीब लोग बाजार की कीमत से कम कीमत का अनाज वितरण के लिए किया जाता है। जैसे बफर स्टॉक से क्या किया जाता है, उसका मुख्य उद्देश्य है कि सभी तक अनाज पहुँचे और जो गरीब हैं वह भी उससे वंचित न हो। इसकी कीमत को एक इशू प्राइस, नेक्स्ट टर्म आता है इशू प्राइस।
इशू प्राइस मीन्स होता है निर्गम या जो सैंक्शन किया जाता है उसको कीमत कहते हैं। यह खराब मौसम में भी या आपदा आने पर, जैसे अर्थक्वेक आ गया, भूकंप आ गया और परिस्थितियाँ आ गई, उस परिस्थितियों में यह किया जाता है कि गरीबों सभी तक अनाज पहुँचे, इसलिए उसे एक इशू प्राइस निश्चित किया जाता है कि इसी दाम में सबको वह खरीदना पड़ेगा राशन। नेक्स्ट आइए, अब आ रहा है what is the public distribution system. Public distribution system को हम लोग शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं public. Public means P, D means distribution, system means P D S कहते हैं। The food procured by the F C I is distributed through government regulated ration shop among the people. यह कहा गया है कि भारतीय खाद्य निगम द्वारा, जिसको एफ सी आई कहते हैं, भारतीय खाद्य निगम द्वारा अनाज को सरकारी राशन दुकानों के माध्यम से समाज में जो गरीब वर्गों के लोग वितरण कर रहे हैं उनके लिए राशन पहुंचाया जाता है। और पीडीएस के माध्यम से सार्वजनिक वितरण प्रणाली जिसको कहते हैं उसके माध्यम से। और यह भी कहा जाता है अधिकांश क्षेत्रों में, जैसे गांव में, कस्बों में राशन की दुकानें होती हैं। देश भर में लगभग 5.5 लाख राशन की दुकानें हैं, जिन्हें उचित दर वाली दुकान कहा जाता है, fair price, fair price shop कहा जाता है, जिसमें कि आप चीनी और खाने के सामान, मिट्टी तेल, मिट्टी का तेल आदि प्रोवाइड किया जाता है। ये सब बाज़ार की कीमत से कहीं कम होते हैं। जैसे बाज़ार में मान लीजिए दस रुपया है तो इसमें एक रुपया दो रुपया रहेगा, ठीक है, उस दाम को कम होते हैं। और राशन कार्ड रखने वाला कोई भी परिवार प्रति माह इसकी एक अनुमानित सामान दिया जाता है, जैसे प्रत्येक परिवार को। आइए नेक्स्ट पेज पे देखिए, प्रत्येक परिवार में यह दिया जाता है कि जैसे 35 किलोग्राम अनाज, 5 लीटर किरोसिन ऑयल और 5 किलोग्राम चीनी यह वहाँ से प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है। फिर आ जाइए, राशन कार्ड तीन प्रकार के होते हैं। देखिए, पहला होता है निर्धनों में निर्धन लोगों के लिए अन्त्योदय कार्ड, दूसरा होता है निर्धनता रेखा के नीचे लोगों के लिए बीपीएल कार्ड, जिसको कहते हैं बिलो पॉवर्टी लाइन, और तीसरा होता है आपका APL card, APL above poverty line. ये तीन कार्ड प्रोवाइड किए जाते हैं। फिर इसके बाद आइए, अब देखिए इसमें यह बताया गया है कि भारत में राशन की जो स्टार्टिंग हुई राशनिंग की, बंगाल में जब अकाल आया, अकाल पड़ा, उसी समय से शुरुआत हुई। 1940 के दशक में हुई। हरित क्रांति से पूर्व भारतीय खाद्य संकट के कारण 60 परसेंट, जो 60 परसेंट दशक में दौरान राशन प्रणाली पुनः जीवित की गई, रिवाइव की गई। गरीबों को उचित स्तर पर ध्यान रखते हुए 70 के दशक में मध्य N S S O N S S O की रिपोर्ट के अनुसार खाद्य सामग्री तीन महत्वपूर्ण भागों पे काम करेगा। पहला आपका सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जिसको पीडीएस कहते हैं, जो पहले से थी लेकिन और उसमें स्ट्रांगनेस मजबूती लाई गई। दूसरा एकीकृत बाल विकास सेवा, जिसको कहते हैं कि एग्रीगेट चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज, ठीक है। फिर तीसरा आता है आपका food for work, food for work मतलब काम, फूड फॉर वर्क काम के बदले अनाज। जैसे आप काम कर रहे हैं तो उसके बदले आपको अनाज दिया जाएगा। तो ये तीन प्रोसेस चलाए गए। इन वर्ष कई नए कार्यक्रम भी हुए और उन कार्यक्रम को चलाने और बढ़ाने के लिए विभिन्न प्रकार के संगठन भी किए गए। वर्तमान में अनेक गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम भी चलाए गए जो अधिकतर ग्रामीण क्षेत्र में है। इनमें से स्पष्ट रूप से घटना जो खाद्य सामग्री होती है, जहाँ सार्वजनिक वितरण प्रणाली है, दोपहर का भोजन और विशेष रूप से खाद्य की दृष्टि से सुरक्षा का कार्यक्रम है। अधिकतर पीएसपी भी खाद्य सुरक्षा बढ़ाती है। रोज़गार कार्यक्रम गरीबों की आय में बढ़ोतरी कर खाद्य सुरक्षा में बड़ा योगदान करता है। इस प्रकार हम लोग यह कह सकते हैं कि सरकार के द्वारा यह सब जो चलाया गया, लोगों के वेलफेयर के लिए चलाया गया और जिसका मुख्य एजेंडा था कि सभी लोगों तक अनाज पहुँचे और कोई भी व्यक्ति उस सुविधाओं से वंचित ना हो पाए। Okay my dear student, today offline work आप लोग का रहेगा। Write down about buffer stock, F C I, P D S, इन तीनों के बारे में आपको लिख के टुमारो सबमिट करना रहेगा। Okay, see you again next video. Have a nice.